चमी के पत्ते को चाहिए 21 हो, 11 हो, 51 हो, 53 महीने की दस्मिति थी को उसको शहद में डुगो कर संकर भगवान के शिव लिंग पर उसको स्रंगार करो केवल चड़ाना नहीं है, जब शहद में डूब जाएगा तो वो चिपक जाएगा शिव का संगार करो, क्या होगा इससे, तो लिंग पुरान करती है, नर्वदा पुरान करती है, शंकर का जब हम शमी के पत्ते को शहद में डुगो कर संगार करते हैं, शंकर करते हैं, इसने मेरा श्रामन महीने में श्रंगार करा है, तो क्यो ना मेभी इसका धन का संगार करकर इसको कर से मुक्त कर दो तब कर जा चुट है यह कि दस्मी चाय उजाले की कर लो चाहें दहरी की कर लो दे की शावन मास की जो पहली दस्मी आ रही है क्रिशन पक्ष की दस्मी आई गी 15 अगस्त की तो आप इन दोनों दस्मी से सिफ एक ही दस्मी पर इस उपाय को करें जिससे तरजिसे मुक्ति जरूर मिलेगी बहुत ही सरल उपाय है सिर्फ शमी के 11, 21 या 51 जो आपकी मर्जी पड़े इतने ही आपको पत्ते लेने हैं शहद लेना है शहद में बिगो बिगो कर शिवलिंग का अच्छे से श्रंगार कर देना यानि की शिवलिंग पर चिपका देना है नाम वगोत्र बोले बाबा से विंती करें करजी से मुक्ती जरू मिलेगी धन की प्राप्ती होगी क्योंकि धन की प्राप्ती होगी तो ही करजी से मुक्ती होगी तो धन के मार्ग भी प्रशस्तों होंगे तो ये छोटा सा उपाय सिर्फ शावन मास की दसमिती थी या तो उजाले की करो या अंदेरी की दोनों ही तारीक आपको बता दी गई है एक पर इस उपाय को जरूर करें चैनल को सिस्क्राइब करें वीडियो को शेयर करें हरर महादेव शिदी शिवाई नमस्तूब्याँ